व्यापार में लाभ जरूर होना चाहिए, परंतु लोभ नहीं करना है। तो जाने वो कैसे। व्यापार उद्योग में लाभ जरूर हो, कोई खोट के लिए धंधा नहीं करते हैं। दुकान, कंपनी, फैक्ट्री का जब उद्घाटन करते हैं तो दुकान के दरवाज़ों पर दोनों तरफ शुभ और लाभ लिखते हैं। हमारी संस्कृति आध्यात्मिक है। हमारी संस्कृति की नींव में ही अध्यात्म के बीज पड़े हुए हैं। इसलिए हमारी संस्कृति हमें सिखाती है कि हमें शुभ रीति से लाभ लेना है, गलत तरीके से एन केन प्रकरण लाभ नहीं लेना है। हमें सिर्फ आर्थिक दृष्टि से लाभ की बात नहीं सोचनी है, धन उपार्जन के साथ दुआएं भी पानी हैं। सत्कर्म की श्रेणी में रख सकें, ऐसी रीति नीति से व्यापार करना है। हमारे बड़े बुजुर्ग भी कहते हैं कि सहज मिला सो दूध बराबर, गड़बड़ घोटाले से मिला तो पानी बराबर, खींच लिया सो खून बराबर। ऐसी गलत तरीके से की कमाई हमें गलत रास्ते पर ही ले जाती है। जब हमारे में लोभ वृत्ति होती है, जब हमें व्यापार में झूठ बोलना पड़ता है और उल्टा पुल्टा करना पड़ता है। अगर हमारी मनोवृत्ति, मानसिकता सही है, दूसरों का शोषण करने की वृत्ति नहीं है, सदा जीवन उच्च विचार की जीवन पद्धति है तो लोभ करने की ज़रूरत नहीं रहती। जब हम सोचते हैं कि बस हम जिए, हमारी इच्छाओं की ही पूर्ति हो, हम खाएं पिएं मौज करें, तो हम व्यापार धंधे में लोभ करेंगे, उसके लिए झूठ कहेंगे। धन तो आ जाएगा परंतु दिल ज़रूर खाएगा, आत्मसंतुष्टि नहीं होगी। हम शरीर से मानव हैं तो हमारे में यह मानवता भी हो कि हम जिए, दूसरे भी जिए।
लोभ की कोई सीमा नहीं होती है। कितना भी पाने के बाद तृप्ति नहीं होती है। इसलिए कहीं तो हमें मर्यादा की रेखना, रेखा खींचनी होगी। इसलिए कहीं तो हमें मर्यादा की रेखा खींचनी होगी। इच्छाओं को सीमित करना होगा। हमें अनुभव है कि औरों के लिए थोड़ा भी कुछ अच्छा करने से बहुत खुशी मिलती है। तुम त्याग कर खुशी अनुभव करो। हमें पेट भरने के लिए, पेट पोषण के लिए अवश्य कमाना है, ना कि पेटियाँ भर कर के रखने के लिए। कई तो दिन रात धंधे में लगे रहते हैं और इतना कमाते हैं कि पांच पीढ़ियाँ आराम से बैठकर खाएं। हम लोग संग्रहखोरी के वश अपना जीवन तो बिगाड़ते ही हैं, साथ साथ भावी पीढ़ी को भी आलसी भोगी बना देते हैं। तो हमें याद रखना है, लाभ होना है। कैसा लाभ? शुभ लाभ। तो शुभ लाभ से क्या होगा? खुद का भी लाभ होता है और सर्वजन का भी हित होता है। तो धन तो बहुत कम कमाना है, लोभ में नहीं आना है। अपना शुभ लाभ के प्रति लक्ष्य बनाते हुए आगे चलते रहना है और एक ही ध्यान, शुभ लाभ और सर्व का हित। याद रहेगा, व्यापार में लाभ जरूर होना है, परंतु लोभ नहीं करना है, शुभ लाभ होना है। स्वयं की उन्नति, शुभ लाभ और सर्वजनों की हित और सर्वजनों का सुख भी ध्यान में रहना है। इस शुभ लक्ष्य से व्यापार धंधा करना चाहिए। बेईमानी की धरती पर स्वार्थ जन्म लेता है। स्वार्थ लालच को अपना साथी बनाता है और फिर धीरे धीरे पाप रूपी विशाल वृक्ष का रूप ले लेता है। तो छोटा सा ध्यान, केवल शुभ लक्ष्य रखना है। कैसे? शुभ लाभ से। Thank you.